chattisgarh के पूर्व सीएम भूपेश बघेल ने लोकसभा चुनाव के सातवें चरण के मतदान को कहा कि सातवें चरण का मतदान बाकी है। सभी चरणों में देखा गया है कि लोग बदलाव चाहते हैं, उनके पास कोई विजन नहीं है और पिछले दस साल में लोगों को सिर्फ नुकसान ही हुआ है। लोग इस बात से डरे हुए हैं कि अगर मोदी सत्ता में आए तो तानाशाही हो सकती है।
ये प्रथम चरण से लेके छठवें चरण तक के मतदान हो चुका है और सातवें चरण का मतदान होना बाकी है। एक बात जो सभी चरणों में दिखाई दे रहा है वो बदलाव का है। लोग परिवर्तन चाह रहे हैं। दस साल हो गए मोदी जी को और वही वही बातें, कोई नई बातें तो है ही नहीं। उसके पास कोई नया विजन भी नहीं है और जो दस साल में जो दिया है लोगों ने नुकसान ही पाया है।